Hello everyone, welcome to my cooking lunch vlog. I hope all of you are doing well. तो आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही अलग तरह की दाल पुरी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। और ये स्टफिंग वाली दाल पुरी नहीं है, सबके लिए बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान होगा। और साथ ही बनाएंगे Kheer और चना दाल आलू की सब्ज़ी, मतलब बेस्ट कॉम्बिनेशन है। तो मैंने क्या किया था ना कि रात में ही एक कप के करीब चना दाल मैंने भीगने के लिए रख दिया था। ये अच्छे से सोख हो गई हैं, तो आप चाहें तो पाँच छः घंटे भी भिगा सकते हैं, ये अच्छे से भीग जाती है। सेवेंटी परसेंट मैंने क्या किया है कि मिक्सर के जार में डाला है और बाकी का थर्टी परसेंट मैंने साइड में रख दिया है, जिसकी मैं बाद में सब्ज़ी बनाऊंगी। अब डाल देंगे चना दाल में चार से पाँच लहसुन की कलियाँ। तो ना अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो स्किप कर दीजिएगा। और एक छोटा सा टुकड़ा डाला है मैंने अदरक का, छोटे छोटे टुकड़ों में करके डाला है। साथ ही डाला इसमें जीरा और थोड़ी सी सौंफ डाली है, क्योंकि सौंफ का फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा लगता है। साथ ही हींग डाली है और थोड़ी सी हल्दी डाली है कलर के लिए। अब डालेंगे इसमें कसूरी मेथी, इससे भी इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। साथ ही मैंने दो लौंग और चार काली मिर्च डाली है। और अगर आप ना मिर्च खाते हो तो ज़रूर से डालिएगा, मैंने नहीं डाली है, नहीं तो अब यूँ नहीं खाएगा। अब इसे एकदम फाइन पीसना है। तो ना आप इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालें और एकदम इसका फाइन पेस्ट बना लें, मतलब इसके ना दाने वगैरह कुछ भी नहीं होने चाहिए। तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाला है, इसे लगातार चलाते रहें और इसका एकदम स्मूथ सी एकदम पेस्ट बना लें। देखिए बिल्कुल इसी तरह से, बिल्कुल कोई दाने वगैरह नहीं है इसमें, एकदम स्मूथ चिकना सा पेस्ट यहाँ पर बन गया है। तो इसे निकाल लिया है मैंने एक बड़े से परात में। आप किसी भी चीज़ में निकाल लें तो ये सारा चम्मच से निकला नहीं था, तो मैंने यहाँ पर हाथों से निकाल लिया है। मिक्सर का जार एकदम खाली हो गया है। अब इसमें डालेंगे दो से ढाई चम्मच सूजी, जिससे कि जो पूरियाँ हैं कचौरियाँ हैं ना एकदम क्रिस्पी रहेंगी और लंबे समय तक एकदम फूली फूली रहेंगी। अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे ताकि जो सूजी है ना इसमें अच्छे से दाल में एकदम मिक्स हो जाए। और ये ना जो दाल वाला पेस्ट है ना वो भी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी, तो हम इसमें बहुत ज़्यादा आटा डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने। अब क्या करें, इसमें थोड़ा थोड़ा करके आटा डालें। तो मैंने यहाँ पर अंदाजे से ही आटा डाला है, साथ ही इसमें नमक डाला है और थोड़ी सी अजवाइन डाली है हाथों में क्रश करके। देखिए दाल की है ना तो अजवाइन ज़रूर से ऐड कीजिएगा, जिससे कि डाइजेशन में अच्छी होगी। और साथ ही इसमें डाल दिया दो छोटे वाले चम्मच से मैंने तेल, आप चाहें तो घी भी डाल सकती हैं। ऐसे अच्छे से मिलाते हुए इसका आटा गूँथ लेंगे।
तो यहाँ पर ना जैसे जैसे आपको आटे की ज़रूरत हो, आप यहाँ पर धीरे धीरे करके आटा ऐड करें और इसका एकदम सख्त तो इसका ना हमें एकदम सख्त आटा गूँथना है, जैसे कि कचौड़ियों वगैरह के लिए होती है ना, वैसे ही क्या है ना कि ये स्टफिंग वाली नहीं है, लेकिन फिर भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और ऐसा नहीं है स्टफिंग वाली बनाने से ना मतलब टाइम लगता है, ये बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता, आप बहुत सारी कचौरियाँ एक साथ बना सकते हैं। वैसे स्टफिंग वाली भी मैं आप लोगों के साथ कभी शेयर करूँगी, वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है बिहार झारखंड में। और पतीले में ना थोड़े थोड़े करके दूध बचे हुए थे, इसीलिए मैं यहाँ Kheer बना रही हूँ। वैसे मैं नहीं बनाने वाली थी Kheer, लेकिन दूध देख करके मेरा मन कर गया। साथ ही मैं ना सब्ज़ी के लिए आलू छील रही हूँ, तो दो ही आलू का मैंने इस्तेमाल किया है आज। आपको जिस अकॉर्डिंग दाल हो आप उस अकॉर्डिंग आलू डालें तो सब्ज़ी अच्छी बन करके तैयार होगी। जो दूध है वो भी मैं लगातार चलाती जा रही हूँ, नहीं तो नीचे से तले में चिपक जाएगा। अब सब्ज़ी के लिए मसाला तैयार कर लेते हैं, तो उसके लिए मैंने अदरक, मिर्च, लहसुन, सात से आठ काली मिर्च और एक चम्मच के करीब धनिया और एक चम्मच के करीब जीरा डाला है। और इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल करके मैंने इसका एक दरदरा सा पेस्ट बना लिया है। आप चाहें ना तो मिक्सर में भी कर सकते हैं या फिर सिलवट्टा हो तो आप उसमें भी पीस सकते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है सब्ज़ी। जो दूध है ना वो भी एकदम अच्छे से उबल गए हैं। तो जो चावल है ना अच्छे से भीग गए थे, तो मैंने इसे दो तीन बार अच्छे से रगड़ रगड़ करके धो लिया है, ताकि जो चावल है ना अच्छे से थोड़े बहुत टूट जाएं, क्योंकि टूट जाते हैं ना चावल तो Kheer बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है। और ये ना गोविंदो भोग राइस है, तो आप जो भी चावल मतलब लेते हैं Kheer के लिए आप ले सकते हैं। वैसे बासमती से भी बहुत लोग बनाते हैं, लेकिन मैं जनरली गोविंद भोग से ही बनाती हूँ, बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है। और दूसरे साइड मैंने Kheer कर दिया है और इस साइड मैंने यहाँ पर कुकर में तेल, जीरा, तेज़पत्ता और दो सूखी लाल मिर्च डाली है तड़के में, और साथ ही थोड़ी सी हींग डाली है। और जो मसालों का पेस्ट था ना वो मैंने डाल दिया और इसे अच्छे से लो फ्लेम पे भूनेंगे। ये सब्ज़ी ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा यम्मी लगती है। इसमें मैं बहुत ज़्यादा मसाले वगैरह यूज़ नहीं करूँगी आज, मतलब जो मसाले मैंने स्टार्टिंग में डाले हैं अदरक मिर्च के साथ उसी से ये सब्ज़ी बनाऊँगी, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। और इधर दूसरे साइड में लगातार Kheer को भी चलाती जा रही हूँ। आलू डाल दिया मैंने जब मसाला थोड़ा सा भुन गया ना, और साथ ही चना दाल डाल देंगे। आलू और चना दाल की क्वांटिटी ऑलमोस्ट फिफ्टी फिफ्टी रखिएगा तो सब्ज़ी बहुत ज़्यादा अच्छी बनेगी। साथ ही मैंने हल्दी और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर और नमक डाल दिया है। ऐसे अब ना अच्छे से भूनना है, नीचे से अच्छे से चलाते हुए भूने। कई बार जानते क्या होता है ना कि कुकर में नीचे से चिपक जाता है। और Kheer भी मैं लगातार चला रही हूँ।
तो दोनों चीज़ें फटाफट से हो रही हैं यहाँ पर। और अब ना टमाटर भी धीरे धीरे सस्ते हो रहे हैं। आप लोग बताइएगा आपके यहाँ भी क्या रेट चल रहा है टमाटर का? यहाँ तो सिक्सटी एट हो गया है बैंगलोर में। जो सब्ज़ी है ना, ये भी अच्छे से भुन गई है यहाँ पर। आप चाहें तो ये सब्ज़ी कढ़ाई में भी बना सकते हैं, बट कुकर में बहुत ही अच्छे से फटाफट से बन जाती है। टमाटर डाल दिया मैंने यहाँ पर और इसे भी अब वापस से एक दो मिनट तक के लिए भून लेंगे, जब तक कि जो टमाटर है ना थोड़े से सॉफ्ट ना हो जाए, एकदम मसी मसी से। जब एक बार यहाँ पर जो टमाटर है ना अच्छे से सॉफ्ट हो जाए तो आप इसमें पानी डाल दें। तो मैंने बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाला है क्योंकि सब्ज़ी ना मीडियम ही अच्छी लगती है मतलब बहुत ज़्यादा पतली पतली नहीं अच्छी लगती है। और इसे दो विसल लगा लेंगे, दो विसल में सब्ज़ी बहुत ही अच्छे से तैयार हो जाती है। और इधर जो चावल है ना वो भी अच्छे से पक गए हैं, देखिए एकदम सॉफ्ट से हो गए हैं चावल एकदम। और देखिए चावल एकदम टूटे टूटे हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। अब इसमें डाल देंगे चीनी, तो टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी डाल दें। मैंने यहाँ पर ढाई चम्मच बड़ा चम्मच डाला है। जब एक बार चावल पक जाना तभी आप चीनी डालें, नहीं तो चावल पकने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेंगे। तो चीनी हमेशा आखिरी में ऐड करें Kheer या फिर किसी भी चीज़ में। तो जो इधर ना मैंने इलायची कूट ली है, छोटी वाली हरी इलायची। साथ ही मैंने यहाँ पर थोड़े से बादाम और काजू डाल दिए हैं, नहीं मतलब सॉरी पिस्ता डाला है, बादाम नहीं। फ्लेम ऑफ कर दिया है। देखिए यहाँ पर जो Kheer है ना एकदम तैयार है। मैं इसे और ज़्यादा गाढ़ा नहीं करूँगी क्योंकि ठंडी होने के बाद और ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी, तो खाने में बिल्कुल ज़्यादा अच्छी नहीं लगती है, मतलब मुंह में बहुत ज़्यादा चिपकने लगती है। और इधर सब्ज़ी भी हो गई है। अब बना लेते हैं फाइनली पूड़ियाँ या फिर कचौरियाँ, जो भी बोले। बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है। आप अगर आपने कभी ट्राई नहीं की ना, अगर आप दाल पुरी बनाते हैं ना तो ये आपको बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। दाल पुरी नहीं बनाते हैं तो भी आप ये बना सकते हैं और ना आप इसे बच्चों को भी खिला सकते हैं। तो दाल भी रहता है और आटे भी रहते हैं और टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो आटे को मैंने वापस से एक बार गूँथ लिया है थोड़ा सा और इसकी छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ ली है और इसे गोल कर लिया है। उधर मैंने कढ़ाई में तेल चढ़ा दिए गर्म होने के लिए। अब पूड़ियों को बेल लेंगे हम। तो जितना बड़ा छोटा आप यहाँ पर बनाना चाहें आप बना सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है। मैं यहाँ पर मीडियम साइज़ की ही बना रही हूँ और अभी तक मैंने कोई यहाँ पर वीडियो में आज तक कचौरी पूरी नहीं बनाई हूँ। मैं बहुत कम बनाती हूँ लेकिन मुझे बहुत पसंद है। जैसे तेल अच्छे से गर्म हो जाए ना, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन फिर भी हल्का हल्का धुआं आने लगे तभी आप उसमें कचौड़ियों को डालें तो कचौड़ियाँ एकदम फूली फूली बनेंगी और दोनों साइड आप पलटते पलटते इसे सेक लें। दो ही बार में एकदम तैयार हो जाती है और एक भी पूरी मतलब चिपटी नहीं या फिर फूली नहीं, ऐसा एक भी नहीं था। सारी की सारी पूरियाँ एकदम फूली फूली बनी है।
आपको ध्यान रखना है ना, जब आप दाल को पीसे ना तो एकदम फाइन पेस्ट बनाना है, तभी जो यहाँ पर जो कचौड़ियाँ हैं बहुत ज़्यादा अच्छी बनेगी। और देखिए यहाँ पर जो सारी कचौड़ियाँ एकदम फूली हुई हैं, एक भी नहीं चिपटेंगी, क्योंकि हमने ना इसमें सूजी डाला था, जिससे कि एकदम लंबे समय तक एकदम फूली फूली रहती है। तो यहाँ पर मैंने पूरियाँ <laughs> कचौरियाँ जो भी है मतलब फ्राई कर ली है सारी। और ये जो सब्ज़ी है वो भी यहाँ पर एकदम तैयार हो गई है। देखिए एकदम कम तेल में मसाले में कितनी ज़्यादा अच्छी सब्ज़ी बनी है। और लास्ट में मैंने यहाँ पर वापस से फ्लेम को ऑन कर दिया। दो तीन मिनट तक के लिए इसे उबलने देंगे। लास्ट में बारीक कटा हरा धनिया, थोड़ा सा गरम मसाला ऐड किया है। यहाँ पर जो सब्ज़ी है ना एकदम सुपर सुपर यमी वाली बन कर के तैयार है। और खाना सारा बन गया है तो मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। और आज ना आशीष ऑफिस नहीं गए थे, वो घर से ही काम कर रहे थे। तो कैसी लगी मुझे आज की ये वीडियो मुझे कमेंट करके बताइएगा। और ज़रूर से ट्राई कीजिएगा सारी चीज़ें, लंच में ट्राई करना चाहें, डिनर में ट्राई करना चाहें, जब भी ट्राई करना चाहें कर सकते हैं। बहुत यमी है। मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। और वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा।